हरीफाटक ब्रिज के पास सरकारी जमीन पर दुकान, गोदाम और कार खाना चलाने वाले शुक्रुवार उस वक्त हहरान रह गए जब उनके संस्थानों को हटाने के लिए सुबह 6 बजे प्रशासनिक और पुलिस की टीम पहुँच गए पुलिस के जय के रूप में ख्यात A.S.P. अमरेंदर सिंग और प्रशासन के वीरू नरेंदर सुर्य वंशी ने किसी को अतिक्रमन हटाने की भनक तक लगने नहीं दी सुबह 8 बजे तक दोनों की टीम ने मिलकर आधी जमीन को साफ कर दिया सुबह 11 बजे तक तो रात तक अबाद रहने वाला शेतर भूकंप गरस्त नजराने लगा दरसल मनद गाडन से लगी करीब 3 हेक्टेर जमीन को S.D.M. ने करीब एक साल पहले सरकारी घोशित कर दिया था जमीन पर तब कब जब ही ले लिया गया था लेकिन इस पर लगी छोटी बड़ी दुकानों, गैराज और गोदामों को तब हटाया नहीं गया था मनद गाडन की जमीन नगर निगम को सौब दी थी यहाँ अब निगम की कच्रे की गाणिया खड़ी रहती है शुकरवार सुभा पूरे इलाके को सील कर प्रशासन एवं पुलिस की मौजुदगी में नगर निगम की टीम ने अतिकरमन हटाने की शुरुआत की चुकि अधिकतर निर्मान टीन छेट के थे इसलिए जेसी भी चला कर इन्हें तोड़ दिया गया प्रती रोध की आशंका के चलते प्रशासन ने पूरे शेत्र को सील कर रखा था शांती पैलेस की तरफ से लेकर जैसिंग पूरा तक ट्रैफिक बंद कर चारों तरफ भारी पुलिस बल तैनात रखा गया हाला कि एक बार भी प्रती रोध की स्थितिती नहीं बनी ADM नरेंद्र सुर्य वंची, ASP अमरेंदर सिंग, SDM जगदिश महरा, CSP पल्लवी शुकला, वंदना चोहान, तहसिलदार श्रीकान शर्मा के साथ चार सी जादा थानू का बल मौके पर मौझूद था करेगा, जपान की म्याव की पद्दती से यहां पहुदे लगाए जाएंगे, इस पद्दती में सगन पौधार उपन किया जाता है, कम समय में ही घना जंगल तियार किया जा सकता है, Smart City प्रशासन यहां 30,000 पहुदे लगाएगा, पहले चरण में 10,000 पहुदे लगाए प्रेड़ा और्डर मेंटेन कर रहे हैं अगर पालिका के अनुरोत के धन्यवाद थैंक्यू